नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel NISHCHAY ACADEMY पर। आज के इस वीडियो में 19 और 20 मार्च का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS बन सकता है उसको आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपका जो मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS है वह तो कवर होगा, साथ ही उस क्वेश्चन से जुड़ी हुई जितनी भी महत्वपूर्ण स्टैटिक जानकारी बन सकती है वह भी आपकी इस वीडियो के माध्यम से कवर हो जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहले यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Mp Gk की जो सीरीज हमने स्टार्ट की है उसके अंतर्गत मध्य प्रदेश के भौतिक प्रदेश से संबंधित एक वीडियो जो है हमने अपलोड कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, तो उस पर क्लिक कर कर जो है आप इस वीडियो, इस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो चलिए सबसे शुरू में यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज के इस वीडियो में आपको कंटेंट किस प्रकार से मिलेगा। तो सबसे पहले आज का जो हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद कल का जो हमने मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS देखा था उसका यहाँ पर हम रिवीजन करेंगे। उसके बाद 2021 का जो हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर हम, अ, जो है देखने वाले हैं। उसके बाद जिला दर्शन के अंतर्गत आज का जो हमारा जिला होगा वह होगा श्योपुर जिला, यानी कि श्योपुर जिले से जुड़ी हुई जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारी आपके यहाँ पर बन सकती है उसको हम डिस्कस करेंगे। और इस श्योपुर जिले के डिस्कशन के बाद जो हमारा चंबल संभाग है वह यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर बता दें कि अभी तक जो है हमने ग्वालियर संभाग के अंतर्गत जितने जिले आते हैं, यानी कि आपके 5 जिले आते हैं, उनको यहाँ पर हमने जो है डिस्कस कर लिया है। उसके अलावा चंबल जिले के, अ, चंबल संभाग के 2 जिले जो है हम यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, जिसके अंतर्गत भिंड और मुरैना को जो है हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। और आज जो हमारा जिला है वह है श्योपुर जिला, जो कि आपका चंबल संभाग के अंतर्गत ही आता है। तो श्योपुर जिले के डिस्कशन के साथ ही हमारा जो चंबल संभाग है वह भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके पहले के जो हमारे यहाँ पर हमारे द्वारा जो जिला दर्शन के अंतर्गत जो जिले द-, डिस्कस किए गए हैं, अगर वह वीडियो भी आपने नहीं देखे हैं तो वह भी जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं। और सबसे लास्ट में एक जो क्वेश्चन, अ, कल पूछा था उसका आंसर यहाँ पर बताएँगे, जिसका जवाब आप सभी को हमें कमेंट करके यहाँ पर बताना होगा। तो इस प्रकार से हमारा पूरा के पूरा सेशन रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और सबसे पहले आज का जो मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS है उसको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर निकल कर आता है कि सुश्री कावेरी ढीमर ने राष्ट्रीय केनो स्पीड चैंपियनशिप में कुल कितने स्वर्ण पदक अर्जित किए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है कि ये जो प्रतियोगिता है आपकी कहाँ पर आयोजित हुई थी, तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में जो है इसका आयोजन आपका किया गया था। तो इसमें हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसमें एक खिलाड़ी थी जिनका नाम है कावेरी ढीवर, ढीमर, जो कि मध्य प्रदेश के सीहोर जिले से आपकी बिलोंग करती है। इन्होंने इस प्रतियोगिता में कुल कितने पदक जो है आपके अर्जित किए हैं, कुल कितने पदक इन्होंने यहाँ पर जीते हैं। चार ऑप्शन है, चार पदक, पाँच पदक, छह पदक या फिर सात पदक। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन डी। इनके द्वारा इस प्रतियोगिता में कुल जो है आपके सात पदक जीते गए हैं। ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने इकतीसवीं राष्ट्रीय सीनियर कैनो स्पीड चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश का प्रतिनिधित्व करते हुए सात स्वर्ण पदक अर्जित करने वाले सुश्री कावेरी ढीमर को 11 लाख रुपए का चेक प्रदान आपका किया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि यह जो कावेरी ढीमर है, इन्होंने इस प्रतियोगिता में यानी कि इकतीसवीं राष्ट्रीय कैनो स्पीड चैंपियनशिप में कुल कितने पदक जीते, आपके सात पदक जो है इनके द्वारा यहाँ पर जीते गए हैं। साथ ही राष्ट्रीय चैंपियनशिप में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाली इनका यानी कि जो कावेरी जी है 24 से 27 मार्च 2022 तक थाईलैंड में आयोजित होने वाले एशियन चैंपियनशिप में भी जो है आपके सम्मिलित होगी। तो अभी इन्होंने सात पदक जीते हैं। 24 से 27 मार्च तक थाईलैंड में एशियन चैंपियनशिप आपकी आयोजित होगी, उसमें आपकी जो है भाग लेगी। इसके पहले भी जो है यह आपके सात स्वर्ण पदक जीत चुके हैं। कहाँ पर इन्होंने जीते हैं तो सीहोर जिले के ग्राम मंडी की निवासी कावेरी ने 24 से 27 अक्टूबर 2021 तक हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में आयोजित प्रतियोगिता में स्वर्ण सात स्वर्ण पदक इन्होंने जीते हैं। तो राष्ट्रीय कैनो स्पीड चैंपियनशिप कौन से नंबर की थी? इकतीसवें नंबर की। कहाँ पर आयोजित हुई? भोपाल में। और इसमें जो है मध्य प्रदेश की जो कावेरी ढीमर है, इन्होंने आपके सात स्वर्ण पदक जीते हैं। इनका संबंध किस जिले से? मध्य प्रदेश के सीहोर जिले से ये आपकी बिलोंग करती है। तो यह थे आपके इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। चलिए यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि इस प्रकार के क्वेश्चन हर एक एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं जो कि आपके स्पोर्ट्स से संबंधित तो होते हैं, जिनमें कि आपका प्रमुखतः ओलंपिक खेल होता है, राष्ट्रमंडल खेल होते हैं, एशियाई खेल होते हैं और ओलंपिक खेल शीतकालीन होते हैं। तो इनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं कि इनकी शुरुआत कब हुई थी, यानी कि पहला इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था, जो अभी वर्तमान में या जो पिछला है कहाँ पर इसका जो है आयोजित हुआ था और जो है अब कहाँ पर इसका आयोजन होगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं ओलंपिक खेल की, जिससे कि सर्वाधिक क्वेश्चंस जो है आपके यहाँ पर बनते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो ओलंपिक है इसका जो पहला संस्करण है या पहला ओलंपिक गेम जो है आपका कहाँ पर आयोजित हुआ था, तो सबसे पहले हमारा राइट आंसर बनेगा एथेंस ग्रीस में जो है इसको आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन बनेगा कि कब आयोजित हुआ था, अठारह में पहला ओलंपिक खेल आपका आयोजित किया गया था। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि वर्तमान में या अभी जो है पिछला आपका ओलंपिक है कहाँ पर हुआ, तो वर्ष 2021 में टोक्यो के जापान में जो है इसको आयोजित आपका किया गया था। अब अगला क्वेश्चन बनेगा कि अगला आपका कहाँ पर आयोजित होगा और किस वर्ष में होगा, तो वर्ष 2024 में होगा। कहाँ पर आयोजित होगा? पेरिस में। और पेरिस कहाँ आता है या पेरिस जो है किसकी राजधानी है, तो फ्रांस की आपकी राजधानी है। तो ओलंपिक खेलों की शुरुआत आपकी या ओलंपिक खेल का जो पहला संस्करण है आपका कहाँ पर आयोजित हुआ था, अठारह में एथेंस ग्रीस में जो है इसका आयोजन हुआ था। वर्तमान में यानी कि आपका पिछला जो है कहाँ पर आयोजित हुआ? वर्ष 2021 में कहाँ पर आयोजित हुआ? टोक्यो जापान में। अगला कहाँ पर होगा? तो सबसे मेन बात हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनती है, कब होगा? 2024 में होगा। कहाँ पर होगा? पेरिस फ्रांस में जो है इसका आयोजन आपका किया जाएगा। अगला यहाँ पर देखते हैं हम राष्ट्रमंडल खेल, इससे जुड़ी जानकारी भी यहाँ पर देख लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए राष्ट्रमंडल खेल या जिसे कॉमनवेल्थ गेम्स के नाम से भी आपका जाना जाता है, इसकी शुरुआत आपकी कब होती है? वर्ष 1930 से इसकी शुरुआत होती है। इसका जो पहला आयोजन है आपका कहाँ हुआ था? कनाडा। और कनाडा में कहाँ पर हुआ था? तो वहाँ पर एक जगह है जिसका नाम है हैमिल्टन, वहाँ पर जो है इसका आयोजन हुआ था। अभी का यानी कि जो लेटेस्ट है वो आपका कहाँ पर आयोजित हुआ? वर्ष 2018 में आयोजित हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में जो है इसको आयोजित आपका किया गया था। अब यहाँ पर क्वेश्चन बनेगा कि अगला आपका कब आयोजित होगा? तो वर्ष 2022 में आयोजित होगा। कहाँ पर आयोजित होगा? बर्मिंघम। और बर्मिंघम आपका कहाँ पर आता है? तो यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत यह आपका आता है। अगला यहाँ पर बनेगा कि एशियाई खेल की शुरुआत आपकी कब होती है? उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी शुरुआत होती है। और इसका जो पहला संस्करण है कहाँ पर आयोजित होता है? तो हमारे देश की राजधानी नई दिल्ली में जो है यह आपका आयोजित किया जाता है। अगला यहाँ पर बनेगा कि वर्तमान में या लेटेस्ट इसका कहाँ पर हुआ? तो 2018 में आपका हुआ था, जकार्ता इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि अगला कहाँ, कब और कहाँ आयोजित होगा? तो 2022 में हांगझो चीन में जो है इसका आयोजन किया जाएगा। बात कर लेते हैं शीतकालीन ओलंपिक खेलों की, की शुरुआत कब होती है? 1924 में इसकी शुरुआत होती है। काम से होती, कहाँ से होती है? तो फ्रांस से इसकी शुरुआत होती है। 2018 के जो शीतकालीन ओलंपिक है कहाँ आयोजित हुए थे? दक्षिण अफ्रीका, सॉरी दक्षिण कोरिया में जो है इनका आयोजन आपका किया गया था। 2022 के आपके कहाँ पर आयोजित होंगे? बीजिंग चाइना में जो है इसका आयोजन आपका किया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि हाल ही में महिला जूनियर विश्व कप के लिए भारतीय हॉकी टीम के उपकप्तान किसे बनाया गया है? चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, अंजना त्रिपाठी, मुस्कान किरार, इशिका चौधरी या वंदना कटारिया। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है, वह बनता है इशिका चौधरी को हाल ही में महिला जूनियर विश्व कप के लिए भारतीय हॉकी टीम के उप कप्तान बनाया गया है। देखिए इनका नाम हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि यह जो है हमारे मध्य प्रदेश से संबंधित है और यह जो है भारतीय जो महिला जूनियर हॉकी टीम है भारत के, उसमें जो है इन्हें उप कप्तान आपका यहाँ पर बनाया गया है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। दक्षिण अफ्रीका में एक अप्रैल से शुरू होने वाले एफआईएच महिला जूनियर विश्व कप के लिए गुरुवार को भारत के 20 सदस्यीय टीम की जो है कप्तान आपका नियुक्त किया गया है। यानी कि 20 सदस्यीय जो दल है आपका वहां पर भेजा जाएगा, वह जो है आपका प्रतिनिधित्व करेगा और उसमें जो उप कप्तान है हमारे मध्य प्रदेश की इशिका चौधरी को आपका बनाया गया है। वह जो है इस टूर्नामेंट में भारतीय टीम के आपके उप कप्तान होगी। तो यह भी जो है हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है।
चलिए यहाँ पर बात आई है हॉकी की, तो पूरे विश्व में हॉकी की जो है एक सबसे बड़ी या सर्वोच्च संस्था जिसे बोल सकते हैं वह है आपके अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की स्थापना कब होती है, राइट आंसर बनता है 7 जनवरी 1924 को इसकी स्थापना जो है आपकी की जाती है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि इसका मुख्यालय आपका कहाँ पर स्थित है? लोजेन स्विट्जरलैंड, लोजेन स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा अंतर्राष्ट्रीय महासंघ के अध्यक्ष, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष आपके कौन है? तो यह जो है एक भारतीय है, इसलिए इनका नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। इनका नाम है आपका नरेंद्र बत्रा, जो कि वर्तमान में एफआईएच के जो है आपके प्रमुख है या इसके अध्यक्ष है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि जो हॉकी इंडिया है उसकी स्थापना कब होती है? 20 मई 2009 को जो है इसकी स्थापना आपकी की जाती है। हॉकी इंडिया का जो मुख्यालय है आपका कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में जो है इसका मुख्यालय आपका स्थित है। और वर्तमान में इसके प्रमुख कौन है? तो ज्ञानेंद्रो, ज्ञानेंद्रो निगोबम, ज्ञानेंद्रो निगोबम जो है वर्तमान में आपके इसके प्रमुख है। तो इनसे भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आपका पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है कि 2023 का जो पुरुष हॉकी विश्व कप है इसकी मेजबानी आपका कौन करेगा? तो हमारा भारत देश जो है इसकी मेजबानी करेगा। और भारत का कौन सा राज्य? तो वह है आपका उड़ीसा। यहाँ पर जो है आपका 2021 का, सॉरी 2023 का जो पुरुष हॉकी विश्व कप है वह जो है आपका यहाँ पर आयोजित होगा। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि six, six sigma excellent award and leadership summit में मध्य प्रदेश के किस जिले के मेट्रो हॉस्पिटल को best hospital of the year 2022 के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, जबलपुर का, रतलाम का, धार का या फिर इंदौर का। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है जबलपुर का जो मेट्रो हॉस्पिटल है उसको best hospital of the year 2022 का जो अवार्ड है उससे सम्मानित आपका किया गया। और किस समिट में या किस आयोजन में, किस कार्यक्रम में इसको सम्मानित किया गया? तो six sigma excellence award and leadership जो समिट आपकी हुई थी नई दिल्ली में, उसमें जो है यहाँ का जो मेट्रो हॉस्पिटल है उसको इस सम्मान से आपका सम्मानित किया गया। Best hospital of the year 2022 का जो अवार्ड है आपका यहाँ पर दिया गया। आज six sigma excellence award and leadership summit में मेट्रो हॉस्पिटल जबलपुर को best hospital of the year 2022 के अवार्ड से आपका सम्मानित किया गया है। नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण और युवा कार्यक्रम खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने अस्पताल के medical director doctor Shailendra Singh Rajput को अवार्ड से सम्मानित किया। तो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट बनता है कि best hospital of the year 2022 से मध्य प्रदेश का कौन से जिले का मेट्रो हॉस्पिटल आपका सम्मानित हुआ है, तो वह हुआ है आपका जबलपुर का मेट्रो हॉस्पिटल। और यह जो है कौन सी समिट आपकी यहाँ पर आयोजित हुई थी, तो सिक्स सिग्मा एक्सीलेंस अवार्ड एवं लीडरशिप समिट जो है आपकी यहाँ पर आयोजित की गई थी।
चलिए यहाँ पर जो है जबलपुर की बात आई है तो जबलपुर से जुड़ा कुछ करंट के क्वेश्चन है यहाँ पर आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि देश का पहला, देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क आपका कहाँ पर बनेगा, तो आपका राइट आंसर बनना चाहिए मध्य प्रदेश के जबलपुर में देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क आपका बनेगा। अगला क्वेश्चन है कि 10 करोड़ की लागत से प्रदेश का पहला डेयरी स्टेट आपका कहाँ बनाया गया, तो राइट आंसर आपका बनेगा जबलपुर में ही जो है इसको आपका बनाया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आता है कि मध्य प्रदेश का पहला घुड़सवारी स्कूल आपका कहाँ पर खोला जाएगा, तो यह भी जो है मध्य प्रदेश के न्यायिक राजधानी जबलपुर में आपका खोला जाएगा। अगला क्वेश्चन बनेगा कि यूनेस्को की संभावित सूची में शामिल लमेरा घाट किस जिले में स्थित है, तो जबलपुर में, और जबलपुर में भी कहाँ पर, तो भेड़ा घाट के अंतर्गत जो है आपका लमेरा घाट स्थित है, जिसको कि यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में आपका शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन बनेगा मध्य प्रदेश का पहला कृषि विश्वविद्यालय आपका कौन सा है, तो वह है आपका जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जो कि आपका जबलपुर में स्थित है। और इसकी स्थापना आपकी कब होती है, वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना जो है आपकी की जाती है। तो यह थी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में National Rifle Association of India के सिलेक्शन ट्रायल में 10 मीटर एयर राइफल में ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने कौन सा स्थान आपका हासिल किया है, तो राइट आंसर बनता है यहाँ पर जो ट्रायल लिया गया था आपका National Rifle Association of India के सिलेक्शन के द्वारा, इनके द्वारा जो है सिलेक्शन ट्रायल लिया गया था, इसमें ऐश्वर्य प्रताप सिंह ने जो है आपका पहला स्थान हासिल किया है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी, तो इन्होंने पहला स्थान हासिल किया है। वहीं वायुसेना के दीपक कुमार दूसरे स्थान पर, महाराष्ट्र के रुद्रांश पाटिल जो है आपके तीसरे स्थान पर, और इसी अकादमी के यानी कि मध्य प्रदेश राज्य अकादमी के अविनाश यादव आपके चौथे स्थान पर रहे हैं। तो यह कुछ ट्रायल आपका यहाँ पर हुआ था, उसमें ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर जो है आपके यहाँ पर पहले स्थान पर रहे हैं। तो क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा कि ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर का संबंध खेल किस खेल से है, तो शूटिंग से जो है ये आपके यहाँ पर बिलोंग करते हैं। चलिए कल के CURRENT AFFAIRS का यहाँ पर हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं। कल जो हमारा क्वेश्चन था यहाँ पर था कि F A double S I की एट स्मार्ट सिटी चैलेंज प्रतियोगिता में देश के टॉप 11 में मध्य प्रदेश के कितने शहरों का चयन आपका किया गया था। राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश से चार शहरों का जो है आपका इसके अंतर्गत आपका चयन हुआ था। चार शहर आपके कौन कौन से थे, इंदौर, उज्जैन, सागर और जबलपुर। चार जो शहर है आपके इसमें चयनित हुए थे। और इसमें जो है प्रतियोगिता में देश के 180 जिले और प्रदेश के 9 जिलों ने जो है इसमें भाग लिया था। और मध्य प्रदेश के 9 जिलों ने जिन्होंने इसमें भाग लिया था उसमें से 4 जिले आपके टॉप 11 में जो है यहाँ पर शामिल हुए हैं। तो यह भी जो है हमारे लिए यहाँ पर इम्पोर्टेंट बन जाता है।
अगला क्वेश्चन देखा था कि देश का पहला ऐसा रेलवे स्टेशन है, रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म जहां पर बीटेक और बीएससी लड़कियां जो है आपकी चाय बेच रही है। चार ऑप्शन यहां पर आपके सामने है, भोपाल, इंदौर, रतलाम या इटारसी। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है भोपाल, जो रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म है, देश का पहला ऐसा रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म बना है जहां पर कि बीटेक और बीएससी करने वाली लड़कियां आपकी चाय बेच रही है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में डॉक्टर साधना गंगराड़े द्वारा लिखित पुस्तक मन का मोगरा, इसका विमोचन आपका किसने किया है? तो राइट आंसर बनता है यहाँ पर आपका उषा ठाकुर जी के द्वारा इसका विमोचन जो है आपका किया गया था। चलिए यहाँ पर 2021 का जो मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS है उसके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा निकल कर आता है कि हाल ही में जारी पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2021 की सूची में मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर रहा है? तो मध्य प्रदेश आपका इस मामले में दसवें स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि 15 नवंबर 2021 को, 15 नवंबर 2021 को यानी कि जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर मध्य प्रदेश में राशन आपके ग्राम योजना तथा सिकल सेल रोग उन्मूलन मिशन का शुभारंभ किसने किया? तो वर्तमान में जो हमारे देश के प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी जी, उनके द्वारा जो है इसका शुभारंभ आपका किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि हाल ही में केंद्र सरकार ने मध्य प्रदेश के किस जिले को उत्कृष्ट मछली पालन के लिए आपका पुरस्कृत किया है? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनेगा बालाघाट जिले को। बालाघाट जिले को उत्कृष्ट मछली पालन के लिए आपका पुरस्कृत किया गया है। अगला क्वेश्चन है भोपाल स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2021 की सूची में कौन से स्थान पर आपका रहा है? तो राइट आंसर बनेगा यह जो है आपका सातवें स्थान पर रहा था। अगला क्वेश्चन बनेगा देश में कौन सा जिला तीन लाख से कम जनसंख्या वाले शहरों में सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज में पहले नंबर पर रहा है? तो यह आपका जो है देवास जिला यहाँ पर रहा है। तो यह कुछ इससे संबंधित क्वेश्चंस थे जो कि आने वाले एग्जाम में आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे। चलिए जिला दर्शन के अंतर्गत आज का जो जिला हम डिस्कस करने वाले हैं वह है श्योपुर जिला। इससे जुड़ी जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी आपकी बन सकती है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर जो है आपको श्योपुर को जो है मैप में आपका दिखा सकते हैं। तो यह जो रेड कलर के साइड वाला जो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ यह जो है आपका श्योपुर जिला है। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं श्योपुर जिला जो है किन किन देशों के साथ, सॉरी किन किन जिलों के साथ और भारत के किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो चलिए यहाँ पर जूम करके जो है आपको बता देते हैं कि श्योपुर जिले की जो लोकेशन है आपके मैप में कहाँ पर आती है। तो देखिए यहाँ पर यह जो है जूम करके आपको यहाँ पर दिखा गया है, इसको जो है आप देख सकते हैं कि यह जो है आपका श्योपुर जिला आखिरकार यहाँ पर आता कहाँ पर है।
तो चलिए, यह जो है आपका श्योपुर जिला है, इसकी हम यहाँ पर बात करें तो यह जो है आपका शिवपुरी, ग्वालियर, मुरैना और साथ ही राजस्थान के साथ जो है अपनी सीमा साझा करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि श्योपुर जिला कितने जिलों के साथ, तीन जिलों के साथ कौन कौन से, मुरैना, ग्वालियर, शिवपुरी के साथ सीमा साझा करता है, साथ ही राजस्थान के साथ भी जो है अपनी सीमा यहाँ पर साझा करता है। चलिए इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर हम देख लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि यह जो आपका यहाँ पर है श्योपुर जिला, इसका गठन कब किया गया? 25 मई 25 मई उन्नीस को जो है इसका आपका गठन किया जाता है। और किस जिले से अलग होकर, तो मुरैना जिले से अलग होकर इसका गठन किया जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि किस समिति की सिफारिश पर इसका गठन होता है, तो बी आर दुबे जो समिति थी उसके अनुशंसा पर जो है इसका गठन आपका होता है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा, श्योपुर का गठन आपका कब होता है? 25 मई 1998 को। किस जिले से अलग होकर बनता है? मुरैना जिले से अलग होकर। और किस समिति की अनुशंसा पर? तो बी आर दुबे समिति की अनुशंसा पर इसका जो है आपका गठन किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि ये जो आपका श्योपुर जिला है किस संभाग के अंतर्गत आता है? चंबल संभाग के अंतर्गत आपका आता है। चंबल संभाग के अंतर्गत तीन जिले आपके आते हैं, कौन कौन सा है? मुरैना, भिंड और श्योपुर। ये जो तीन जिले हैं आपके इसी के अंतर्गत यानी कि चंबल संभाग के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन बनेगा कि श्योपुर का किला आपका कहां पर स्थित है? तो नाम से ही स्पष्ट होता है, श्योपुर का जो किला है आपको श्योपुर में देखने को मिलेगा। अब अगला क्वेश्चन बनेगा कि इस किले की स्थापना कितने किसने की थी? तो गौड़ राजपूत इंद्र सिंह ने, गौड़ शासक हुए थे राजपूत इंद्र सिंह, इन्होंने जो है इसकी स्थापना आपकी की थी। अगला क्वेश्चन बनेगा किस वर्ष में की थी? पंद्रह में की थी। तो श्योपुर का किला श्योपुर में स्थित पंद्रह में इसकी स्थापना होती है। गौड़ राजपूत शासक इंद्र सिंह के द्वारा इसकी स्थापना आपकी की जाती है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मानपुर का किला आपका कहां पर स्थित है? राइट आंसर बनेगा मानपुर का जो किला है आपका श्योपुर में स्थित है। और अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि इसका निर्माण किसने कराया, तो राजा मानसिंह के द्वारा इसका निर्माण आपका करवाया जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि जो बड़ौदा का किला है वह आपका कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर बनेगा मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में बड़ौदा का जो किला है वह आपका अवस्थित है। इस महल के अंतर्गत, इस, इस किले के अंतर्गत आपको शीश महल, हवा महल और शंकर महल जो है आपके यहीं पर देखने को मिलेंगे। तो तीन किले हमने अभी पढ़े श्योपुर जो जिला है उससे संबंधित। एक तो हमने पढ़ा श्योपुर का किला, दूसरा पढ़ा मानपुर का किला, तीसरा पढ़ा हमने बड़ौदा का किला। तो अगर आपसे पूछा जाए श्योपुर का किला, मानपुर का किला या फिर बड़ौदा का किला मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो राइट आंसर तीनों का एक ही आएगा, मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में आपके स्थित है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश के किस जिले में सहरिया संग्रहालय आपका स्थित है, तो राइट आंसर आपका बनेगा मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में यह आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कुनो पालमपुर अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है, तो यह आपका मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित है और इसकी स्थापना कब होती है, 1981 में आपकी इसकी स्थापना की जाती है। और इसी अभ्यारण्य को यानी कि कुनो पालमपुर अभ्यारण्य को वर्ष 2018 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा भी आपका दिया जाता है। कुनो पालमपुर अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है, श्योपुर जिले में। स्थापना कब होती है, 1981 में। राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब देते हैं, 2018 में। तो यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश का सर्वाधिक कुपोषित जिला आपका कौन सा है, राइट आंसर बनेगा श्योपुर जिला। इसीलिए सर्वाधिक यहाँ पर कुपोषण होने के कारण इसको जो है, इसको जो है आपका मध्य प्रदेश का इथोपिया, मध्य प्रदेश का इथोपिया भी जो है आपका इसको कहा जाता है। श्योपुर जिले को मध्य प्रदेश का इथोपिया आपका कहा जाता है। तो यह थी आपकी श्योपुर जिले से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनती है। चलिए कल जो क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया था उसको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश का राजकीय खेल क्या है। चार ऑप्शन थे, क्रिकेट है, हॉकी, मलखंब या टेनिस। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है मलखंब जो है, सॉरी मलखंब जो है मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है। तो मलखंब जो है हमारा मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है। इसका जो है यहाँ पर राइट आंसर आपका यहाँ पर दिया था नीतू सिंह बाथम के द्वारा दिया गया, साथ ही अमन वर्षा के द्वारा और यहाँ पर युवराज के द्वारा जो है इसका सही आंसर जो है आपका यहाँ पर दिया गया। तो मध्य प्रदेश का राजकीय खेल आपका क्या है, तो ये इसका जो राजकीय खेल है आपका मलखंब है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश का जो राजकीय खेल मलखंब है इसको राजकीय खेल आपका कब घोषित किया गया, तो राइट आंसर आपका बनेगा वर्ष 2013 में इसको जो है आपका घोषित किया जाता है। और इसी के इसी में जो है सर्वोच्च प्रदर्शन के लिए आपका एक पुरस्कार भी दिया जाता है जिसका नाम है आपका प्रभाष जोशी पुरस्कार, प्रभाष जोशी पुरस्कार। और इसकी भी स्थापना आपकी कब होती है, 2013 में इसकी स्थापना होती है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि जो मलखंब है, मलखंब जो है आपका इसका जो है इसका इसके जो मलखंब अकादमी है आपके मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है, तो यह मध्य प्रदेश के उज्जैन में जो है आपकी स्थापित है। और इसकी स्थापना कब होती है, वर्ष 2018 में इसकी स्थापना होती है। तो मध्य प्रदेश का राजकीय खेल मलखंब राजकीय खेल कब घोषित करते हैं, 2013 में। इसी से संबंधित एक पुरस्कार है जिसका नाम है आपका प्रभाष जोशी पुरस्कार, उसकी स्थापना भी आपकी 2013 में की जाती है। इसी से संबंधित एक अकादमी है जिसका नाम है मलखंब अकादमी, कहाँ पर स्थित है, उज्जैन में स्थित है। स्थापना कब होती है, वर्ष 2018 में इसकी जो है आपकी स्थापना यहाँ पर की जाती है। चलिए यहाँ पर नीतू सिंह बाथम ने जो है कुछ और मध्य प्रदेश के राजकीय खेल, राजकीय पुष्प यह जो बताए हैं इनको भी यहाँ पर हम जो है डिस्कस कर लेते हैं। तो राजकीय वृक्ष क्या है, हमारा बरगद है, 1981 में इसको घोषित किया गया। राजकीय पशु हमारा बारहसिंगा है। राजकीय पक्षी हमारा कौन है, तो दूधराज शाय बुलबुल जो है हमारा राजकीय पक्षी है। और यानी कि वृक्ष, पशु, पक्षी इनको जो है हमारा बरगद जो है आपका वृक्ष, पशु और पक्षी राजकीय कब घोषित किया गया? 1981 में जो है आपका घोषित होता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि राजकीय मछली क्या है? तो आपकी है महाशीर, और इसे मध्य प्रदेश की राजकीय मछली आपका कब घोषित किया गया? वर्ष 2011 में इसको घोषित किया जाता है। मध्य प्रदेश का राजकीय फल आपका क्या है? तो मध्य प्रदेश का जो राजकीय फल है वह आपका आम है। मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य आपका राई है। मध्य प्रदेश का जो राजकीय लोकनाट्य है वह आपका माछ है। वहीं राजकीय फसल आपकी कौन सी है? तो आपकी सोयाबीन है। वहीं जो मध्य प्रदेश की राजकीय नदी है आपकी नर्मदा नदी है, इसीलिए इसको मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी आपका कहा जाता है। राजकीय मिठाई आपकी जलेबी है। राजकीय गान क्या है? तो सुख का दाता सबका साथी, शुभ का ये संदेश है, माँ की गोद पिता का आश्रय मेरा मध्य प्रदेश है। तो यह जो है हमारे मध्य प्रदेश का राजकीय गान है और इसको किसने लिखा? तो संजीव श्रीवास्तव ने। संजीव श्रीवास्तव के द्वारा जो है इसको आपका लिखा गया। तो यह थी आपकी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। चलिए आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन हमारा है कि जो जहांगीर महल है, जहांगीर महल है उसका निर्माण किसने करवाया था? सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जहांगीर महल आपका कहाँ पर स्थित है। तो दो आंसर आपको यहाँ पर हमें कमेंट करके बताना है। सबसे पहले बताना है जहांगीर महल कहाँ पर स्थित है, किस जिले में स्थित है, दोनों जगहों के नाम आपके यहाँ पर बताना है, यानी कि किस जगह में जो है आपका जहांगीर का किला स्थित है और ये जिस जगह पर यह आपका स्थित है वह जो है किस जिले के अंतर्गत आता है। तीसरा क्वेश्चन का यहाँ पर आपको हमें आंसर बताना है कि ये जो जहांगीर का किला है इसका निर्माण किसने करवाया था। चार ऑप्शन है, वीर सिंह बुंदेला, राजा गोविंद सिंह, राजा नरेंद्र शाह या राजा राज बसंती। तो इसका जो भी सही जवाब हो, जो भी राइट आंसर हो, आप सभी को जो है हमें कमेंट करके यहाँ पर बताना है। तो यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के CURRENT AFFAIRS का सेशन है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो अगर आप डेली चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक इसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.